जय जैन बंधुओं, मैं रवि जैन गुरुजी। आज रविवार और सर्वार्थ सिद्धि योग। देखिए, हमें कोई भी नया कार्य आरंभ करना होता है तो हम सर्वार्थ सिद्धि योग में आरंभ कर सकते हैं, उसके सफल होने की संभावना काफ़ी बढ़ जाती है। और अब बात करते हैं आज के राशिफल की। मेष राशि वाले, नए वाहन का योग, दिन की शुरुआत अच्छी रहेगी। क्या करें? हल्दी चंदन का टीका माथे पर लगाएं। वृषभ राशि वाले, लंबी यात्रा से बचें, आलस्य आपका दुश्मन बनेगा। क्या करें? ओम ह्रीं श्री कुंथुनाथ जिनेन्द्राय नमः की एक माला फेरें। मिथुन राशि वाले, नए रिश्ते बनने के चांस, शुभ समाचार भी मिलने का योग। क्या करें? नए मंदिर जी या स्थानक में अवश्य जाएं। कर्क राशि वाले, मन काबू में रखें, खाने में संयम बरतें। क्या करें? पांच बादाम बेदी पर ओम ह्रीं श्री पदम प्रभु जिनेन्द्राय नमः बोलकर चढ़ाएं। सिंह राशि वाले, केसर का टीका माथे पर लगाएं, कोई परेशानी आ सकती है। क्या करें? भोजन में आज खीर अवश्य लें। कन्या राशि वाले, दिन साधारण है, सेवकों से सावधान रहें। क्या करें? घर पर ज़्यादा समय व्यतीत करें। तुला राशि वाले, जीवन साथी का ख्याल रखें, बच्चों पर क्रोध ना करें। क्या करें? घर लौटते समय खाली हाथ ना आए, कुछ ना कुछ लेकर ही घर में प्रवेश करें। वृश्चिक राशि वाले, समझदारी से काम लें, समय अच्छा है। क्या करें? ओम ह्रीं श्री अभिनंदन नाथ जिनेन्द्राय नमः की माला फेरें। धनु राशि वाले, नवीन संपत्ति का योग, क्रोध पर काबू रखें। क्या करें? श्री चंद्र प्रभु चालीसा एक बार अवश्य पढ़ें। मकर राशि वाले, रुपया पैसा मिलने का योग, नौकरी में भी सुधार के चांस। क्या करें? श्री भक्तांबर जी का दो नंबर का काव्य ग्यारह बार पढ़ें। कुंभ राशि वाले, खर्चे पर अंकुश लगाएं, अनावश्यक खर्च से बचें। क्या करें? सवा सौ ग्राम काले उड़द दान करें या उससे अधिक कितने भी।
मीन राशि वाले स्वास्थ्य का ध्यान रखें, रिश्तों में तालमेल बैठाएं। क्या करें, एक घड़ी 24 मिनट का मौन रखें दिन में दो बार। राशिफल के पश्चात बंधुओं अब बात करते हैं आज की सलाह की। देखिए, आज की सलाह में ध्यान रखें, अगर आपके परिवार में या आपके मिलने वालों को पागल कुत्ते ने काट लिया है तो आपको चाहिए डॉक्टरी चिकित्सा के साथ साथ श्री भक्तांबर स्तोत्र का 10 नंबर का काव्य भी उन्हें लगातार सुनाएं। अगर आप ऐसा करेंगे तो पागल कुत्ते के जहर को कम करने में आप काफ़ी हद तक कामयाब हो जाएंगे, क्योंकि श्री भक्तांबर स्तोत्र का 10 नंबर का काव्य कुत्ते के जहर को कम करने में बहुत सहयोगी होता है। लेकिन ध्यान रखें, साथ में डॉक्टरी चिकित्सा भी हमें लेनी है। और इसके बाद अब बात करते हैं आज की मेल की। ये मेल हमें भेजी है चंदन जैन जी ने भरतपुर उत्तर प्रदेश से। लिखते हैं, गुरुजी मेरी बहन की शादी को दो साल हुए हैं, मगर उसका वैवाहिक जीवन ठीक नहीं है, उसका भविष्य कैसा रहेगा, हम बहुत चिंतित हैं, कृपया हमारा मार्गदर्शन करें। देखिए चंदन जी, आपने जो अपनी बहन की कुंडली भेजी है, मैं आपको बता दूं कि इसमें दो समस्या हैं। एक तो आपकी बहन की कुंडली में शनि की ढैया चल रही है और दूसरा उसके सप्तम भाव में सूर्य बैठा हुआ है। जब इस तरह की समस्या होती है तो वो वैवाहिक जीवन को बहुत मुश्किल से संभलने देता है। तो आपको दो उपाय करने चाहिए कि आप बहन से कहें कि एक तो शनिवार को 21 लौंग लेकर मंदिर में जाएं और एक एक लौंग पर ओम ह्रीम श्री मुनि सुब्रतनाथ जिनेन्द्राय नमः बोलकर एक एक करके 21 लौंग चढ़ा दें। और दूसरा, रोजाना सुबह के समय पद्म प्रभु चालीसा पढ़ें। अगर आप ऐसा करवाएंगे अपनी बहन से तो निश्चित रूप से उसके वैवाहिक जीवन में एक बड़ा परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा। और इसी के साथ बंधुओं, आपकी भी कोई समस्या या जिज्ञासा है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी लगातार फ्लैश हो रही है। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो, इसी भावना के साथ सभी को जय जिनेंद्र।